हेलो फ्रेंज वेलकम बैक टो मैं चैनल कोकविट सबा आज की हमारी रेसिपी आप देख सकते हो बहुत ही चीजी और बहुत ही यमी है और यह इतनी इजी है फटा फट से बन जाती है और इसका नाम है चीजी गार्लिक एन ओलिफ पुल अपार्ट चलिए देखते हैं इसे कैस ने बनाते हैं कि यहां आमने देखिए यह दू टेबल स्पून भरकर बटर ले लिया है यह हमने सॉल्टे वाला बटर लिया है आप चाहो तो अन्सॉल्टेड बटर भी ले सकते हो तो टेवल पुल भरकर हमें यह बटर लेने के बाद इसमें आड करेंगे और रिगैनो 1 फ कुछ श्मीलें ज़र अप्रोप कर दे चोंगे। और यह थोंसे चाहसा देक्राइब कर दूंटे करता है यह थोंसे वह स्यूत्सी हारे, मोद्रम Kirby को घ्षाएं आपके लिए कुछ नमीज़न ोदो कर देए गया है। गालिक बटर रेडी हो गया है अब हम एक बर्गर बन लेंगे और उस इस तरह से कट कर लेंगे सेक्शिंग में हमें इसे कट कर लेना हैe यह आप रेचिपी बच्छों के लिए बना सकते हैं बच्छे बहुत पसंद करते हैं ेसे इसे पूरा नीचे तक नहीं निहीं इत्ना उन्यें बीव माद आए इस सप्रेड कर ले ए उनक लेंगे हैं में तरह समारें शबीन तरह स्णावब बॉक्सें हैं दो बॉव्कस अच्छे स्प्रेड कर ले इनाए कोई भी सेक्शन ना छुटे इसलिए लाइन से आप इसे लगा ले और थोड़ा सा गालिक बटर उपर भी स्प्रेड कर दे और इसमें अब हम स्टफ करेंगे चीज और यह देखिए यह हमने डाइस चीज जो आता है वो ले लिया है आप चाहो तो चीज ग्रेट कर सकते हो और आप कोई भी चीज आइड कर सकते हो यह हमने ब्लेंड चीज लिया है जिसमें मौजरेला और चेडार चीज मिक्स है तो अगर आपके पास मौजरेला चीज नहीं है तो आप प्लेन चेडार चीज भी यूज कर सकते है और इस तरह से हमें इसे सारे सेक्शन में स्टफ कर ले इस तरह से अगर आपको औलिव नहीं पसंद है ब्लाक ओलिव तो आप इसकी जगह पर स्वीट कॉन आड़ कर सकते हैं मैंने तो नहीं कभी आड़ किया बट इंस्टेड ऑफ ऑलिव यू कें ट्राइब और इस तरह से हम ओलिव दो तीन उपर रख देंगे और ये बेकिंग ट और अब हम इस बन को प्रिहीटेड आवन में 10 मिनिट के लिए बेक करेंगे 150 दिग्री सेल्सियस पर 10 मिनिट के लिए हमें इसे बेक कर लेना है और ये देखिए ये रेडी हो चुका है और अब हम इस पर स्प्रिंकल कर देंगे कुछ चिली फ्लेक्स और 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 औरिगानो या फिर मिक्स हर्ब्स भी आड़ कर सकते हो आप ये देखिए अगर आपको तीखा नहीं पसंद है तो इस यूर चॉइस आपको रेड चिली फ्लेक्स आड़ करना है या नहीं और बस ये बन कर रेडी है सिम्पल इजी और इंस्टेंटली बन जाने वाला चीजी पुल अप आप इसे ट्राइ करें और हमें बताए कि आपको ये कैसा लगा जब तक के लिए बाए बाए